Hello friends, knowledge center for you में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग RRB NTPC 2016 के एग्जाम में जो जीके जीएस से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो उन क्वेश्चन में से 25 क्वेश्चंस हम लोग कवर करने जा रहे हैं। तो आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा इन 25 क्वेश्चन से कि किस लेवल के किस टाइप के क्वेश्चंस एनटीपीसी के एग्जाम में पूछे जाते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, अगर आप काफ़ी समय से एग्जाम की तैयारी कर रहे हो रेलवेज़ की, तो आपके लिए वीडियो एक टेस्ट के रूप में होगा। हर प्रश्न के बाद आपको मैं पाँच सेकंड का समय दूंगा, तो उन पाँच सेकंडों में आप लोग सवालों के जवाब दीजिएगा और वीडियो के एंड में ज़रूर चेक कर कर ये बताइए कि आपके इन 25 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही हुए, क्योंकि जो प्रीवियस ईयर्स रेलवे की जो क्वेश्चंस पूछे गए थे काफ़ी अच्छे लेवल के क्वेश्चंस थे, तो आपको एक अंदाज़ा लग जाएगा कि किस लेवल की पढ़ाई आपकी चल रही है। और देखिए दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके के नए नए वीडियोस हम लोग डेली इस चैनल पर अपडेट करते रहते हैं, तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। वे मेटल डिटेक्टर जिनसे होकर हवाई अड्डों पर लोग गुजरते हैं वह किसके द्वारा संचालित होते हैं? देखिए, वे मेटल डिटेक्टर जिनसे होकर हवाई अड्डों पर लोग गुजरते वह फैराडे के नियम द्वारा संचालित होते हैं, तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, भारत में स्पेस एप्लीकेशन सेंटर कहाँ स्थित है? तो भारत में स्पेस एप्लीकेशन सेंटर ये अहमदाबाद में स्थित है। ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, चोल राजवंश के अंतिम शासक कौन थे? चोल राजवंश के अंतिम शासक थे Rajendra Chola three. Option C right answer होगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रथम दो शब्दों के मध्य संबंध के आधार पर अनुपस्थित शब्द ज्ञात करें, जैसे कि temperature, thermometer, solar radiation. Answer दीजिए आप। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन सी थर्मोपाइल पायरोनोमीटर। अगला प्रश्न देखिए, कर्क रेखा निम्नलिखित राज्यों में से किससे होकर नहीं गुजरती? देखिए, कर्क रेखा भारत के मध्य से गुजरती है और ये भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है, जैसे कि राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। तो यहाँ पर देखिए कौन से राज्य से होकर नहीं गुजरती पूछा गया है, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा, मणिपुर से ये कर्क रेखा नहीं गुजरती। अगला प्रश्न देखिए, शुक्र यानी कि वीनस ग्रह के वातावरण में निम्न गैसों में से ज्यादातर कौन सी गैस शामिल होती है?
देखिए शुक्र ग्रह के वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादातर शामिल होती है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। और शुक्र ग्रह से आप लोग ये चीज़ याद रखिए फ्रेंड्स कि इसका घनत्व, आकार एवं व्यास ये पृथ्वी के समान है। अगला प्रश्न देखिए अभी, अम्ल वर्षा का पीएच मान कितना होता है? अम्ल वर्षा का पीएच मान 5.5 या उससे कम होता है, तो ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, पाकिस्तान के संसद को दिया गया स्थानिक नाम क्या है? देखिए पाकिस्तान के संसद को पाकिस्तान में मजलिस ए शुरा नाम से जाना जाता है, तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, भारत के किस राज्य में कपास मिलों की संख्या सबसे अधिक है? देखिए भारत के महाराष्ट्र राज्य में कपास मिलों की संख्या सर्वाधिक है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, असेंबली बम कांड में भगत सिंह के साथ कौन मुख्य आरोपी था? देखिए असेंबली बम कांड में भगत सिंह के साथ मुख्य आरोपी थे बटुकेश्वर दत्त। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, दक्षिण पश्चिम मानसून उत्पन्न होता है, तो बताइए कहाँ उत्पन्न होता है? देखिए दक्षिण पश्चिम मानसून यह हिंद महासागर में उत्पन्न होता है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, अंतरिक्ष यान के अंदर अंतरिक्ष यात्री वजन महसूस करता है। अंतरिक्ष यान के अंदर अंतरिक्ष यात्री शून्य वजन महसूस करता है, तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, कालिंदी किस नदी का दूसरा नाम है? देखिए कालिंदी ये यमुना नदी का दूसरा नाम है। ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, यदि अमोनिया गैस तो कपूर, तो बताइए कपूर क्या होगा? देखिए यदि अमोनिया गैस है तो कपूर ये ठोस होगा। ऑप्शन बी राइट होगा आपका। अगला प्रश्न देखिए, देशव्यापी अभियान ऑपरेशन स्माइल किससे संबंधित है? देखिए देशव्यापी अभियान ऑपरेशन स्माइल ये लापता बच्चों से संबंधित है, तो ऑप्शन डी राइट होगा। अगला प्रश्न देखिए, यह रासायनिक परिवर्तन नहीं है। एक आइस क्यूब पिघलाना यह रासायनिक परिवर्तन नहीं है। ऑप्शन बी राइट है। नेक्स्ट देखिए, घूमर किस राज्य का लोक नृत्य है?
देखिए घूमर ये राजस्थान राज्य का लोक नृत्य है, तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, महाभारत युद्ध कितने दिनों तक चला था? देखिए महाभारत का जो युद्ध था तो वो 18 दिनों तक चला था, तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए अब, किस भारत पाक युद्ध के बाद ताशकंद घोषणा हुई थी? 1965 के भारत पाकिस्तान युद्ध के बाद ताशकंद की घोषणा हुई थी। देखिए जो क्वेश्चन है फ्रेंड्स, तो ये सारे क्वेश्चंस एनटीपीसी के एग्जाम में पूछे गए थे, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखिए, पृथ्वी के थलीय क्षेत्र में भारत का हिस्सा है। कि पृथ्वी के थलीय क्षेत्र में भारत का हिस्सा है 2.4%, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, नासा का मुख्यालय कहाँ है? तो नासा का मुख्यालय है वॉशिंगटन डीसी में, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, स्टेनलेस स्टील क्या है? तो स्टेनलेस स्टील ये एक मिश्र धातु होता है, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, बारूद में मुख्य रूप से क्या शामिल होता है? तो बारूद में मुख्य रूप से पोटेशियम नाइट्रेट शामिल होता है, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, शतरंज की कौन सी गोटी सीधे चलती है किंतु तिरछी मार सकती है? देखिए तो होगा प्यादा, ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। प्यादा ये शतरंज में सीधा चलता है परंतु मारने के समय ये तिरछा मारता है। अगला प्रश्न देखिए, मुगल साम्राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो मुगल साम्राज्य की स्थापना की गई थी बाबर द्वारा, ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। और बाबर ने दिल्ली सल्तनत के अंतिम शासक इब्राहिम लोदी को युद्ध स्थल में मार गिराया था और वो युद्ध था पानीपत का प्रथम युद्ध। तो पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद मुगल साम्राज्य की स्थापना हो चुकी थी भारत में। तो फ्रेंड्स ये थे 25 क्वेश्चन जो एनटीपीसी के एग्जाम में पूछे गए थे। तो आपने इन 25 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन के आंसर सही किए आप ज़रूर बताइए। और अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स को शेयर करना ना भूलिए। और मिलते हैं कल रात 8 बजे।